कि में किस उतना पड़ा किस पड़े बापरे तो दोस्तों टूटू डे आप सबको 21 देजिए से हाई हाई अमी गुस्सा हो गया मैं अगर टूटू से बात नहीं करूंगा तो यह गुस्सा हो जाएगा चलने का अंदाज कि दोस्तों टूटू डे आप सबको 21 दे दिये इसके लिए तो एक लाइक बनता है एना टूटू से हाई कहां जा रहा है हो देखिए इसका चलने का अंदाज देखिए हमें सुभे टाइम सब के साथ कुछ ना कुछ टाइम तो बिताना पड़ता ही है कितना भी काम रहे जल्दी जल्दी सुभा उड़ जाते हैं छे बजे उसके बाद बेबी को फीट करवाना पड़ता है इसके बाद हमको काम में जाना पड़ता है तुटू का यह नया स्टाइल है तुटू कैमेरे के सामने आके मुंडी नीचे करके बैठ जाता है उसे हाई जिब में किस उतना पड़ा किस पड़े वापरे तुटू इसके पास जाता है और थोरा साइसका पंको चुम्मा देके चला आता है हाई तुटू से हाई से हाई कम यह कम यह मौआ देखे कितना प्यारा है हमाई अपरा तुम बड़ा बेबी तुटू इसको किसी दो किसी दो है किसी दे इसको हाई से हाई से हाई से हाई हलो हाई हाई देखिए कितना दोस्ति है टुटु से इसके पास आके कितना चुपके से दोनों बैठा है जला बेबी को हाइब दो एकले किसी दन दने जाएं दो भरिंज का पैर तो बहुत्स बड़ा है इसका नखुन तो बहुत तेज़ भारा इसके नाखुन में आज इसको एक नया फ्रूट देंगे चैना जो है हम बई़ कर देते हैं ये तो बहुत अच्छे से इसको चबाता है, आज इसको हम पपाया देंगे, तूटू का वीडियो हम नहीं इसलिए बना रहे हैं, क्यूंकि हमें दूसरे जो बच्चा है, भूटू को उसको टाइम देना पड़ता है, तूटू तो अल्रेडी ट्रेन है, इसके उपर तो हम ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, क्य अगर पॉसिबल है, तो आप उसको यूज कर सकते हैं, उसका प्राइस रगबग अठासो या दो हजार रुपए है, लेकिन वो एक सब्लिमेंट है, उसमें ही आपको हर ज़रूरी चीज मिल जाएगा, वो एक सब्लिमेंट में आपको वीटामीन, कैल्सियाम, और वीटामीन एक चीमटा सथ मिला देना पड़ता है, आप सीड्स दे रहे हैं, आप फूट्स दे रहे हैं, जो अच्छा खाता है, उसमें ही मिला के हम टूटू को दे रहे हैं कुछ नहीं किया है नहीं दिया है ठाली टूटू को एक किस देना पड़ता है कमिया टूटू आ जाता है और टूटू के किस देना पड़ता है तो दोस्तों इसके लिए तो एक लाइक और टूटू के लिए एक किस आपके तरफ से तो बनता है यह बेबी का तो आज एज 60 डेज हो चुका है और इसको तो अभी भी चार टाइम दिन में हैं फीडिंग देना पर रहा है ए-19 हम खिला रहे है यह भी खाने में बहुत नखड़ा करता है इसको लगबग 60 ml फीट करवाना पड़ता है 40 ml खिलाने के बाद भी लांस्ट जो 20 ml है उसको लेके बहुत मसकत करना पड़ता है इसको तो अभी वेदर गरम हो चुका है इसको अभी हम बॉक्स पे खाली रात को रखते हैं जब ठंड होता है फैन भी चलाना पड़ता है तो इसलिए हम दिन में इसको केज में रखते हैं तो दोस्तों आज वीडियो उही पर खतम करते हैं अभी हमें टाइम देना पड़ेगा भूटू को उसके साथ थोरा सा फ्लाइंग ट्रेनिंग करना पड़ेगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगए तो जरुर एक लाइक कर दीजि तो बस आज के लिए पस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में